अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को ब्राइडल जैकेट की ब्राइडल जैकेट की कटिंग बताऊंगी। देखिए, ये फ्रंट का नेक है और ये बैक साइड का नेक है। इसके साइड में इस तरह आस्तीन दिए हुए हैं। इस कपड़े को हमने दोनों को अलग कर लिया है इस तरह। अब हम इसे बीच में से फोल्ड कर लेंगे इस तरह। सेंटर में फोल्ड करते हुए हम बीच सेंटर में से इसके नेक को देखते हुए इसे बिछा लेंगे फोर फोल्ड करते हुए। देखिए, इन दोनों को हमने इस तरह बिछा लिया है सेंटर में, इसका सेंटर देखते हुए। अब इसके बीच सेंटर से इसे हम इस तरह घड़ी करेंगे। देखिए, इसे हमने अच्छे से बिछा लिया है। अब इसकी लंबाई ऊपर शोल्डर के पास से रखते हुए हमें 22 इंचेस लेना है। इसमें मार्जिन मिलाकर हमें 24 इंचेस लेना है, लेकिन ये कपड़ा कम है इसलिए हम 23 इंचेस ले रहे हैं। ये जो ये हिस्से में कपड़ा कम है, इसमें हम जॉइंट लगाकर इसके चौकों में सिलाई ले लेंगे। तो इस तरह हम इसका साइज शुरू करते हैं। लेंथ हमारी हो चुकी है। अब हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर हमारे आएंगे सिक्स एंड हाफ इंचेस। आप सिक्स इंच भी ले सकते हैं, लेकिन ये शोल्डर कम लेने पर ये वर्क कट हो जाता है बैक साइड का। इसके लिए हम इसके शोल्डर सिक्स एंड हाफ लेंगे। ये एक्सेल साइज वालों की कुर्ती जैकेट है। देखिए, इस तरह सिक्स एंड हाफ इंचेस हमने ले लिया है फोल्ड कपड़े के साइड से। यहाँ पर निशान लगा दिया है हमने। अब इसका हम आर्मोल भी लेंगे सिक्स एंड हाफ इंचेस। तो इस तरह हम थोड़ा क्रॉस रखते हुए इसे निशान लगाएंगे इसके आर्मोल को, यानी कि बगल को। देखिए, हम इसे हमने क्रॉस रखते हुए इसका निशान बना लिया है। ये हमारा आर्मोल हो चुका है। अब हम फोल्ड साइड से इसका चेस्ट का निशान लेंगे। तो फोल्ड साइड से हम इससे उन्नीस इंच है इसका चेस्ट का निशान। तो उन्नीस को जब हम हाफ करेंगे तो इसका हाफ होता है नाइन एंड हाफ। इस पर हम निशान बना लेंगे। ये हमारा चेस्ट का निशान हो गया इस तरह। देखिए, फोल्ड कपड़े की साइड से इस तरह हम नाइन एंड हाफ इंचेस ले रहे हैं। इसके बाद हम मार्जिन लेंगे वन एंड हाफ इंचेस, लेकिन हमें मार्जिन ज़्यादा रखनी है तो हम टू इंचेस भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने मार्जिन टू इंचेस ले ली है। अब हम इसमें कमर की लंबाई लगाएंगे, यानी कि वेस्ट लेंथ। तो शोल्डर के पास से टेप को रखते हुए हम तेरह इंच पर कमर का निशान लगाएंगे। इस तरह हमने यहाँ पर तेरह इंच पर शोल्डर के पास रखते हुए तेरह इंच पर कमर का निशान ले लिया है। अब हम इसे कमर की चौड़ाई का निशान लगाएंगे।
देखिए कमर की चौड़ाई है सत्रह इंच तो हमने इसे साढ़े आठ इंच पर निशान लगा लिया है इस तरह। एट एंड हाफ़ इंच पर हमने इसका निशान बना लिया है। देखिए ये फोल्ड साइड से कपड़े के पास से इस तरह रखते हुए कमर की चौड़ाई हो गई। अब हम इसे टेप को हटाते हुए इसमें भी दो इंच का मार्जिन लगा लेंगे। इस तरह हमारा दो इंच का इसमें भी माया हो चुका है। अब हम इस इस निशान से इस निशान को मिलाएँगे इस तरह। आप स्केल भी यूज़ कर सकती है। इस निशान से इस निशान को मिला लिया है और बाहर के निशान से बाहर के निशान को। अब हम आर्मोल के पास वन इंच का टेप क्रॉस रखते हुए इस तरह निशान बनाएँगे इसे और इसे राउंड करते हुए इसमें मिलाएँगे हम। ऊपर के हिस्से से भी हम राउंड करते हुए इसमें हाफ़ इंच जाएँगे तो इस तरह हमें राउंड शेप ले लेना है। अब इसके बाद हम इसमें चौकों की लंबाई लेंगे, यानी कि हिप की लंबाई। ड्रेस की हिप की लंबाई हमारी ट्वेंटी इंच ट्वेंटी इंच है, लेकिन ये हमारा जैकेट है तो हम इस इसे एटीन इंचेस पर रखते हैं, क्योंकि जैकेट की जो चौक की लंबाई होती है वो कम होती है तो हम इस पर एटीन एटीन इंच पर निशान बना लेंगे। ये हमने निशान बना लिया है शोल्डर के पास से एटीन इंच पर। अब हम इस पर टेप को फोल्ड कपड़े के साइड से रखते हुए जितना हमारा चेस्ट का हिस्सा है नाइन एंड हाफ़, उतना ही हम नीचे के हिप की चौड़ाई के पास भी नाइन एंड हाफ़ इंचेस लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने फोल्ड साइड से नाइन एंड हाफ़ पर इंचेस पर निशान ले लिया है और वन इंचेस हमारा चौक सिलाई का है, यानी कि सिलीट का। अब हम नीचे दामन में भी, यानी बॉटम में भी हम यही ओपन साइड में इतना ही साइज़ ले लेंगे नाइन एंड हाफ़। देखिए सेम नाइन एंड हाफ़ लेते हुए हिप की चौड़ाई से हमें दामन को मिला दिया है। ये जो नीचे कपड़ा कम है, इसमें हम जॉइंट लगाएँगे। अब हम इसे कट कर लेंगे। सबसे पहले हम शोल्डर के पास से कट करेंगे। इसके बाद हम आर्मोल के हिस्से को कट करेंगे। ये हमारा जैकेट कट हो चुका है। अब ये जो कपड़ा बचा हुआ है, इसे हम नीचे की ओर रखते हुए इसका दो हिस्से का जॉइंट ले लेंगे हम। पहले मैं एक हिस्सा इसे कट कर रही हूँ। देखिए इस तरह मैंने इस कपड़े को फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे हटाते हुए हाफ़ इंच इसके नीचे रखेंगे। देखिए हमने इसे अच्छे से घड़ी कर कर रख लिया है। हमें इसे जॉइंट देना है, इसलिए हम इसके नीचे से हाफ़ इंच इसके हिस्से में लगाएँगे और हमने इस तरह निशान बना लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे जॉइंट को।
ये हमारा जॉइंट हो चुका है। जो हमारा कपड़ा कम था उसे हमने इसमें बराबर हिस्से में कर लिया है। अब हम इस आर्मोल को मापते हुए आस्तीन की कटिंग बताएंगे। इसके आस्तीन हाफ होते हैं। आस्तीन से पहले हम इन्हें इसमें कट लगा लिया है। ये चौकों के पास का कट, ये वेस्ट की चौड़ाई के पास का और ये चेस्ट के पास का कट। तो ये हमें सिलाई में मदद करते हैं। यहाँ पर देखकर हम शेप बनाते हैं और यहाँ पर चौक की सिलाई को रुका देते हैं। देखिए हम कट बगल इस तरह मापेंगे। हम यहाँ पर इस तरह टेप को रखते हुए इस तरह राउंड, देखिए हमारा टेन इंचेस आ रहा है ये कट बगल। तो हमें आस्तीन में टेन इंच का कपड़ा स्क्वायर में बिछाना है। ये हमारे आस्तीन है। हम इन दोनों बूटों को एक के ऊपर एक बराबर हिस्से में बिछा लेंगे। हमने दोनों बूटे बराबर में करते हुए इसे इस तरह बिछा लिया है। यहाँ पर कम ज़्यादा कपड़ा छुटा हुआ है। अब इसे सेंटर में करते हुए हम फोर फोल्ड करेंगे इस तरह। इसे एकदम बीच में सेंटर में रखते हुए बूटों को लंबाई लगाएंगे आस्तीन की। देख, देखिए हमारे रेडी आस्तीन जो हमारे हाफ आस्तीन आना है वो है सेवन एंड हाफ इंच। हम उसमें डेढ़ इंच मार्जिन मिलाने पर हमारा यहाँ पर नाइन इंचेस हो जाता है। अब हम ऊपर एक निशान डालेंगे इस तरह। ये ऊपर का हमारा निशान है लंबाई का। इस तरह हमने इसे ऊपर नीचे सेंटर में बीच में काम को रखते हुए इसका साइज ले लिया है माए के साथ नौ इंच। अब हम इसमें थ्री एंड हाफ इंच का एक निशान बनाएंगे शेप देने के लिए। ये थ्री एंड हाफ इंच है, तो इस तरह हम इसके बीच सेंटर में निशान बनाएंगे। तो ये इस तरह हमने थ्री एंड हाफ इंच का निशान बना लिया है। अब हम इस निशान को थोड़ा लंबा बनाएंगे। अब हमारा कट बगल टेन इंच था, तो हम यहाँ फोल्ड साइड से लंबाई के निशान पर टेप को इस तरह कॉर्नर पर रखते हुए इस लकीर पर टेन इंच तक क्रॉस लकीर खींच देंगे। इन दोनों हिस्सों को मिला देंगे हम इस तरह। यहाँ से टेन इंच तक मिला देंगे और इसे इस तरह रुका देंगे। देखिए इस तरह हमने क्रॉस मोड़े हुए कपड़े की तरफ से क्रॉस टेप करते हुए ये जो साढ़े तीन इंच का निशान हमने लिया हुआ था इस पर हमने टेन इंचेस ले लिया है। अब आस्तीन की चौड़ाई है हमारी फाइव एंड हाफ इंचेस। तो पहले हम फाइव एंड हाफ इंचेस पर निशान लगा लेंगे इस तरह। ये हमारा फाइव एंड हाफ इंचेस हो चुका है। अब इसमें हम वन एंड हाफ इंच या फिर टू इंच मार्जिन का रखेंगे। मैं इसमें टू इंच रख रही हूँ मार्जिन का। तो इस तरह हम टू इंच ले लेंगे और अंदर के निशान, बाहर के निशान से बाहर के निशान को इस तरह मिला देंगे क्रॉस करते हुए।
इसे हमने इस तरह मिला लिया है। अब हम इसमें आधे हिस्से से ऊपर से शेप देते हुए हम इसे इस तरह मिला लेंगे। देखिए मैंने इसे डार्क कर दिया है। अब हम इसे आस्तीन की कटिंग कर, कट कर लेंगे इस आस्तीन को। ये हमारे हाफ आस्तीन है। देखिए बिल्कुल छोटा सा जॉइंट इधर आया है। इस फोल्ड कपड़े को हमें ओपन कर देना है। बचे हुए टुकड़ों को इस पर रखते हुए जॉइंट कट कर लेना है हमें। देखिए इस तरह मैंने इस कली को कट कर लिया है जो जॉइंट हमें लेना है इस पर। तो ये था हमारा हाफ आस्तीन। अब हम इसके नेक बताएंगे। देखिए मैं पहले फ्रंट साइड का नेक बता रही हूँ। हमारी जो नेक की चौड़ाई है वो टू एंड हाफ इंचेस है। इस तरह फोल्ड साइड से टू एंड हाफ इंचेस और हमारी लंबाई जो है वो सिक्स एंड हाफ इंचेस है। तो इस तरह मैंने नीचे की तरफ एक निशान बना लिया है और ऊपर टू एंड हाफ इंच का। तो जिस तरह हमारा ये गले का डिज़ाइन है नेक का, बिल्कुल उसी तरह हम इस पर शेप निकालेंगे। देखिए इस तरह हम इस नेक के डिज़ाइन को कट कर लेंगे। ये हमारा इस तरह फ्रंट का नेक कट हो चुका है। अब हम फ्रंट के हिस्से में शेप देंगे ताकि हमारे आर्मोल में झोल ना आए। ये देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमारे आर्मोल में झोल आ जाता है, एक्स्ट्रा कपड़ा हो जाता है। अब हम बैक साइड का नेक बताएंगे। देखिए ये बैक साइड का नेक है। देखिए बैक साइड का नेक का साइज हमारा है टू एंड हाफ इंचेस फ्रंट के जैसा। नीचे भी हमने टू एंड हाफ इंचेस लिया हुआ है और हमारा जो लेंथ है वो फाइव एंड हाफ इंचेस का है। देखिए इस तरह ये नेक बहुत बड़ा है, जिसका ये जैकेट है वो इतना बड़ा नेक नहीं पहनना चाहते, इसलिए हमने इसे बॉक्स बना लिया है छोटा सा नेक का, जो हमेशा जो पहनते हैं वो। अब हम इसे कट कर लेंगे। हमने इसे पीछे राउंड नेक निकाला है इस तरह, और हम यहाँ पर शेप नहीं कट करेंगे क्योंकि ये बैक साइड का हिस्सा है। अब ये जो प्लेन कपड़ा आ रहा है, हम इसमें इसी तरह ब्लू कलर के कपड़े से इसमें डिज़ाइन कर लेंगे बैक साइड के हिस्से में लेस यूज़ करते हुए। तो ये बैक साइड का हिस्सा और ये आस्तीन, ये आस्तीन के जॉइंट और ये फ्रंट साइड का हिस्सा।
ये थी हमारी ब्राइडल जैकेट की कटिंग। अब इसकी जो स्टिचिंग का वीडियो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहे तो नीचे जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगी। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.